नमस्कार दोस्तों, आप सभी का डॉक्टर किंग्समैन होम्यो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आप दांत दर्द से परेशान हैं? आपके मसूड़ों में दर्द है या आप जो है पायरिया से पीड़ित हैं, मुंह से बदबू आती है? अगर इस प्रकार की किसी भी बीमारी से पीड़ित हैं दोस्तों, तो एक बहुत ही कारगर होम्योपैथिक मेडिसिन है, एक पायरिया ट्रीटमेंट होम्योपैथिक किट है, जिसमें विभिन्न प्रकार की औषधियाँ मिली हुई हैं, जिनके बारे में आज हम आपको अपनी इस वीडियो में जानकारी देने चल रहे हैं। दरअसल दोस्तों, इस किट में है Merc sol, Kreosotum, Hekla lava, tooth powder और भी इसमें कई चीज़ें हैं। ये एक किट के रूप में आती है और इस किट का कैसे इस्तेमाल करना है दांत के दर्द के लिए, मसूड़ों में सूजन के लिए, छाले के लिए, पायरिया के लिए, मुंह में बदबू अगर आ रही है, सांस में बदबू है, तो इन सारी चीज़ों का जो है इलाज करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये जो पायरिया किट है दोस्तों, यह एक डॉक्टर द्वारा सिफारिश की गई किट है, जो मसूड़ों की बीमारी के इलाज के लिए अंदरूनी और बाहरी अनुप्रयोग होम्योपैथी दवाओं का संतुलन सूत्रीकरण है। पायरिया की समस्या को दूर करने के लिए सबसे अच्छी दवाओं का संयोजन जो एक ही जगह प्राप्त होने वाली सुविधा इस किट में आप पाएंगे। होम्योपैथी चिकित्सा किट की सिफारिश बहुत सारे होम्योपैथिक डॉक्टरों के द्वारा जो है की गई है। पायरिया की होम्योपैथिक दवा खून बह रहा, मसूड़ों में अगर आपके जो है मसूड़ों से खून आता है, सूजन है, तो इन सारी चीज़ों को ये बहुत ही अच्छे से फ़ायदे में करेगी। आपको मालूम है कि पायरिया गिंगवाइटिस का एक गंभीर रूप है, जिसमें मसूड़ों की सूजन दांत की सहायक संरचनाओं तक फैल जाती हैं। मसूड़ों की बीमारी और इससे संबंधित स्थितियों को कई नामों से जाना जाता है, जिसे जिंजीवाइटिस, पीरियडोंटल डिसीज, पीरियोडोंटाइट पीरियोडोंटाइटिस, पायरिया। सीधे शब्दों में मसूड़े की बीमारी तब प्रकट होती है जब पट्टिका और टार्टर को गम लाइन पर बनाने की अनुमति होती है। प्लाक और टार्टर बैक्टीरिया से भरे होते हैं तो तब मसूड़े के संक्रमण का कारण बन सकते हैं। अनुपचारित छोड़े गए एक गम संक्रमण से हड्डी और दांत का नुकसान हो सकता है। गम संक्रमण वयस्कों में दांतों के नुकसान का प्राथमिक कारण है। दांतों में ताकत और क्षमता की कमी के साथ आपके पास शायद ही एक कठिन समय होगा जो आपको आवश्यक पोषक तत्वों को अवशोषित करने के लिए भोजन को ठीक से चबाने और पचाने की कोशिश करेगा। संक्रमण से आपके स्वास्थ्य को सबसे अधिक खतरा था। जैसे जैसे बीमारी आगे बढ़ती है वैसे वैसे विषाक्त पदार्थ रक्त प्रवाह में बढ़ जाते हैं, जिससे कई स्वास्थ्य जोखिम होते हैं। इसका कारण क्या क्या हो सकता है दोस्तों? इसका कारण आनुवंशिक कारण भी हो सकता है, मौखिक स्वच्छता हो सकता है, धूम्रपान या तंबाकू, कैल्शियम और विटामिन की कमी, मधुमेह रोगी, एलोपैथिक दवाएं, इन सारे कारणों से जो है आपको पायरिया हो सकता है।
लक्षण क्या है? मसूड़ों में सूजन, मसूड़ों में लाली होना, मसूड़ों में रक्तस्राव। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये जो पायरिया किट है इसमें पांच होम्योपैथिक दवाएं शामिल हैं, जिनका नाम है, पहली दवा है वीजल Hekla Lava टूथ पाउडर, दूसरा है मर्कसाल थर्टी सी एच, तीसरा है Kreosetum और चौथी है Hamamelis वर्जिनिका थर्टी सी एच और पांचवा है bio combination eighteen B I C O eighteen. यानी ये पांच दवाइयों का एक कम्बिनेशन है, एक किट है, ठीक है, जो जिसे आप किसी भी जो है होम्योपैथिक स्टोर से आप इसे खरीद सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि ये अलग-अलग जो पांचों हैं, इनमें जो पांचों दवाइयाँ मिली हैं ये क्या काम करती हैं। तो पहली जैसे है विजकल Hekla Lava टूथ पाउडर। इस टूथ पाउडर को आपको टूथपेस्ट की जगह इस्तेमाल करना है। यह बहुत प्रभावी टूथ पाउडर है। यदि कैल्शियम आपके दांत पर जमा हुआ है तो यह उस कैल्शियम जमा को हटाने में मदद करता है। यह खराब गंध को दूर करने में भी मदद करता है, जो कि काफ़ी हद तक पायरिया के कारण होते हैं। फिर दूसरी दवा इसमें जो है वो है मर्कसाल थर्टी सी एच। यह डॉक्टर द्वारा सुझाई गई एक बहुत ही प्रभावी दवा है जो आपके मसूड़ों में सूजन या मसूड़ों के आसपास लालिमा को जो है कम करने में मदद करेगी। यह मुंह में धातु के स्वाद को भी हटा देगा जो आपको पायरिया के कारण मिलता है। और जो इसमें तीसरी दवा है दोस्तों Kreosetum. अगर आप पायरिया से पीड़ित हैं और आपके मुंह से बहुत बदबू आ रही है तो यह दवा खराब गंध के इलाज के लिए सर्वोत्तम है। यह आपके दांत में दर्द को भी ठीक कर देगा जो कि पूरी तरह से पायरिया के कारण होता है। अगर आपका मसूड़े नीचे की ओर बढ़ रहे हैं तो यह दवा मसूड़ों की गति को नियंत्रित करने में भी मदद करेगी। और चौथी दवा है Hamamelis वर्जिनिका थर्टी सी एच। यदि रक्तस्राव प्रमुख है और जब भी आप थूकते हैं तो रक्त निकलता है तो यह दवा रक्तस्राव की समस्या को नियंत्रित करने और ठीक करने के लिए सर्वोत्तम है। यह एक बहुत प्रभावी दवा है जो पायरिया को ठीक करने में बहुत मदद करेगी। और अगला दोस्तों पांचवा जो है वो है बायो कॉम्बिनेशन एटीन। यह एक केमिक साल्ट्स की दवा है जो पायरिया की सभी समस्याओं के लिए एक समग्र दवा के रूप में काम करती है। कुल मिलाकर यह पायरिया के मामले में एक बहुत प्रभावी दवा है और विशेष रूप से पायरिया के लिए बनाई गई है। इसमें calcarea fluorica three X, silicea six X और कैल्केरिया सल्फरिका थ्री एक्स उपलब्ध हैं। अब क्वेश्चन ये है कि इसकी सेवन की मात्रा और विधि क्या है। वीजल टूथ पाउडर को टूथपेस्ट के बजाय दिन में दो बार प्रयोग करें और उपयोग ब्रश के बजाय उंगली से करें और इस पाउडर का उपयोग करके अपने दांत की धीरे से मालिश करें। Merc sol thirty C H two हर सुबह और रात में सीधे जीभ पर दो बूंद आपको गिराना है। और अगली दवा जो है Kreosetum, हर सुबह और रात में जीभ पर सीधे दो बूंद। Hamamelis वर्जिनिका थर्टी सी एच हर सुबह और रात जीभ में दो बूंद। बायो कम्बिनेशन 18 छः गोलियां हर सुबह और शाम आपको लेना है। बस ध्यान देना है कि इन दवाओं के बीच में कम से कम 10 मिनट का जो है अंतर होना चाहिए। 10 मिनट के अंतर पर ही आप जो है दवाएं लेंगे। अगर उसके बाद भी आपको लगता है कि आपके दांतों का दर्द ठीक नहीं हो रहा है, कुछ और समस्या हो रही है, तो आप किसी न किसी योग्य चिकित्सक से परामर्श ले सकते हैं और अपने दांत का इलाज करवा सकते हैं। तो दोस्तों, यह दांत के लिए बहुत ही उपयोगी दवा है। आप एक बार आजमा कर देखिए। अगर आपका पायरिया ठीक नहीं हो रहा है, जैसा कि मैंने बताया मसूड़ों में सूजन है, खून आता है या सांस में बदबू आती है, तो इन सारी चीज़ों की ये एक उत्तम सर्वोत्तम होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है दोस्तों। तो आप इसका इस्तेमाल करिए, धीरे धीरे करके यह आपके पायरिया को पूरी तरह से ठीक कर देगा और आप बिल्कुल फिट हो जाएंगे। तो दोस्तों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।